अगर सेंड्वीच मेकर की बात हम कर रहें तो ग्रिल सेंड्वीच मेकर सबसे लेटेस्ट टेकनोलोजी है और ग्रिल सेंड्वीच मेकर में आप वेराइटीज रेसिपी ट्राइ कर सकते हो आज हम आपको बताने जा रहे हैं बेस्ट फाइब सेंड्विज मेकर के बारे में ने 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 सिर्फ बेस्ट फाइब सेंड्विज मेकर नहीं हम इसमें कुछ अलग वेराइटीज भी एड़ करने वाले हैं तो इसके लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें नमबर फाइब में हमने रखा है मिनिमम बजेट में सबसे अच्छा वाला सेंड्विज मेकर बात यह है कि इस रेंज में PGN सबसे अच्छा था लेकिन PGN का अभी रेंज थोरा ऊपर के तरफ चला गया है तो वहाँ पे हमने लाइफ लॉंग का LLSM120G सेंड्विज मेकर को इस जगे पे रखे हैं यह ग्रिल सेंड्विज मेकर है इसका करेंट कंसम्शन 750 वाट है यह आपका फोर्ड स्लाइसर है इसमें नॉन स्टीक फिक्स प्लेट मिल जाता है यह आपको इसी टू क्लीन है ओवरीटिंग प्रोटेक्शन इसमें आपका दिया हुआ है और पावर देते ही यह रेटी टू को जाता है कुल टाच हाउजिंग है इसमें और एक साल का ब्रेंड वरंटी आपको इसमें मिल जाता है 8.99 प्राइस है जब मैं यह विडियो बना रहा हूं तब इसका और लेटेस्ट जो प्राइस है उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है वहां प का प्रेस्टीज की तरफ से है यह पीजी एमफ्टी जीरो वण सेंडीच में कर है और यह ब्लैक कलर का है क्योंकि लुक्स भी बहुत माहिने रखता है अब यह जो सेंडीच में कर है यह 800 वाट का है और यह फोर स्लाइसर है यानि आप इसमें फोर ब्रेट स्लाइस दे सकते हो नौन स्टीक फिक्स प्लेट है ओवरेंटिक प्रोटेक्शन इस वाले में भी आपको मिल जाता है कुल टैच हाउजिंग है एक साल के वरेंटी के साथ आता है इसका जो बिल्ट क्वालिटी है वह बहुत ही अच्छा है और यह थोरा वेटी भी है जो 5 नंबर हम लोग का स कर सकते हो अब तीसरे नंपर पर हम लोगा जो सेंड़ुज मेकर आता है वो हैवस ब्रेंट के तरफ से है यह हैवस का पार्फेट्ट फिल प्लास और यह जो सेंड़ुज मेकर है यह 800 वाट का है रिल सेंड़ुज मेकर है और क्योंकि यह सेंड़ुज मेकर है तो इसका आफ stylish light indicator इसमें दिया गया है, over heat protection इसमें भी आपको मिल जाता है, और क्योंकि ये non-stick का है, तो easy to clean तो है, इसका जो non-stick है, वो food grade non-stick से बना हुआ है, इसका price है 1400 रुपया, और आपको अगर latest price जानना है, तो नीचे description में मैं इसका link दे दूँगा, वहाँ से आप इसको check कर सकते हो, अब दूसरे नपर पर हम लोग का जो sandwich maker है, इसका जो feature है, वो सारे जितने भी sandwich maker है, उनसे अलग है, ये है आई बेल का SM1301 sandwich maker, और ये 3-in-1 sandwich maker है, इसमें आपका changeable plate है, आप इसमें toast plate लगा सकते हो, waffle plate लगा सकते हो, और grill plate लगा सकते हो, यानि 3 अलग-अलग काम, आपके एक ही sandwich maker में इसमें बन जाएगा, और ये 750 watt का है, इसमें जो waffle plate है, उसमें आप snacks बगारा आसान ही से बना सकते हो, easy to clean तो है, ये जो sandwich maker है, इसमें overhead protection आपका दिया हुआ है, और ये एक button के brace से, आपका जो plate है, वो खुल के निकल आता है, cool touch housing है, एक साल के warranty के साथ आता है, और 2184 इसका price है, latest price जानने के लिए, आप description में जो link है, उसको click करके check कर सकते, वैसे i-bell उतना जाना माना brand नहीं है, लेकिन feature इतना अच्छा है इसमें, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे include किया है, अब दोस्तों हम लोग का number one जो sandwich maker है ना, ये इन सभी से पूरा different है, ये है press grill वाला sandwich maker, केंट का 16025, और ये जो sandwich maker है, इसमें आप press करके grilling कर सकते हो, 700 watt का ये sandwich maker है, 4 slicer है, non-toxic ceramic plate से बना हुआ है, इसलिए मुझे बहुत ही पसंद है, क्योंकि आभी बहुत सारे लोग, जो non-stick plate है, उसको use करना नहीं चाहते हैं, वहाँ पे वो लोग ceramic use कर सकते हैं, क्योंकि ceramic plate जो होते हैं, वो बिलकुली safe होते हैं, ये easy to clean तो है, इसलिए auto cut-off function इसमें दिया हुआ है, adjustable height control है, cool touch handle है, जिससे कि आसानी से आप इसको press कर सकते हो, ergonomic handle इसका, और one year brand warranty के साथ आता है, 1599 रुपया price है, press grill sandwich maker में ये बहुत ही कम दाम वाला है, और अगर आपको latest price जानना है, तो नीचे description में मैं link दे दूँगा, वहाँ से आप इसको check कर सकते हो, इसका latest price, तो दोस्तो अभी आप बताओ कि, आप घर में कौन सा sandwich maker use करते हो, नीचे comment section में जरूर बताना, और अगर आप एक latest sandwich maker खरीदने वाले हो, तो वो भी कौन सा आप खरीदने वाले हो, planning कर रहे हो, वो नीचे comment में बताइए, तो दूसरे जो वीवर से उन लोगों को आसानी होगा, तो अगर आप sandwich बनाने के recipe के वारे में जानना चाते हो, कैसे sandwich maker में sandwich बनाते हैं, तो उसके भी वीडियो हमारे चैनल पे है, उसका link मैं नीचे description में दे दूँँगा, वहां से आप उसको check कर सकते हो, तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक like कर देना, चैनल भी अगर आप नए है हो तो चैनल को subscribe करके बिल आइकिन को ज़रूर प्रेज कर देना, मिलते हैं ऐसी किसी नए वीडियो के साथ,